Hello and welcome to Renaissance 2.0। आज हम शुरू करते हैं class 11 की POLITICAL SCIENCE का third chapter election and representation. एक छोटा सा नोट आप लोगों के लिए कि वीडियो के साथ साथ अपने notes ज़रूर बनाएं, क्योंकि यही notes आगे आंसर्स लिखने में आपकी हेल्प करेंगे। अब सबसे पहले इलेक्शंस का मतलब जानते हैं कि व्हाट आर इलेक्शंस। तो election एक प्रोसेस है जिसमें बहुत से लोग एक डिसीजन ले रहे हैं कि एक पब्लिक ऑफिस में कौन आएगा। मैं आपको एक रियल एग्जाम्पल से समझाता हूँ। जब इंडिया में लोगों को अपना नेता चुनना होता है तो हम क्या करते हैं, सब अपना अपना वोट डालते हैं और जिस कैंडिडेट को सबसे ज़्यादा वोट मिल जाते हैं वो election जीत जाता है और नेता बन जाता है। election सिर्फ उन्हीं देशों में होते हैं जहाँ डेमोक्रेसी होती है, यानी लोगों का राज होता है। ठीक, election एक ज़रिया है, एक रास्ता है लोगों का सरकार पे भरोसा दिखाने का। अगर लोगों को सरकार पे भरोसा है तो अगली बार भी उनके लिए वोट करेंगे, अगर भरोसा नहीं है तो उसे चेंज भी कर सकते हैं वोट ना देके। ठीक, अब देखते हैं डेमोक्रेसी क्या होती है। तो डेमोक्रेसी एक ऐसी गवर्नमेंट होती है जहां जनता के पास सुप्रीम पावर है और वो उसे यूज़ करके डायरेक्टली गवर्नमेंट बना सकते हैं या हटा भी सकते हैं। अब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन यानी हमारा कानून इलेक्शंस के लिए कुछ बेसिक रूल्स भी एस्टैब्लिश करता है, जैसे कौन वोट दे पाएगा, कौन election में खड़ा हो पाएगा, कौन-कौन इलेक्शंस को सुपरवाइज करेगा, एटसेट्रा एटसेट्रा। अब बात करते हैं कि इंडिया में कैसा election सिस्टम है। तो सबसे पहले आता है first past the post system, FPTP। अब FPTP system सबसे सिंपल तरीका है इलेक्शंस का, जिसमें हर इंसान के पास एक वोट है और जो कैंडिडेट सबसे ज़्यादा वोट पाता है वो ही election जीतता है। अब क्योंकि इंडिया एक बहुत बड़ा देश है और सब लोग एक जगह आके वोट नहीं कर सकते, इसलिए हमने इंडिया को 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज यानी पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। तो अब election कैसे होते हैं, आपको आसान तरीके से समझाने के लिए हम यहाँ पे सिर्फ दो पॉलिटिकल पार्टीज का एग्जाम्पल लेते हैं पहले, बीजेपी और कांग्रेस। अब ये दोनों पॉलिटिकल पार्टीज हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में अपना एक एक कैंडिडेट खड़ा करेंगी और उस कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोग उन कैंडिडेट्स के लिए वोट करेंगे। तो जिस कैंडिडेट को उसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी में सबसे ज़्यादा वोट मिलेंगे वो वहाँ जीत जाएगा, और जिस पार्टी के ज़्यादा कैंडिडेट्स जीतेंगे ऑल ओवर इंडिया में वो पार्टी election जीत जाएगी। It's as simple as that. अब अगर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में सिर्फ दो कैंडिडेट्स हैं तो जाहिर सी बात है कि कैंडिडेट को जीतने के लिए 50% से ज़्यादा वोट्स चाहिए, यानी टोटल अगर 100 वोट्स हैं तो एक को जीतने के लिए 50 से ज़्यादा वोट्स चाहिए, तभी वो election जीत पाएगा।
पर एक्चुअल सिचुएशन में सिर्फ दो पार्टीज तो नहीं होती इंडिया के अंदर, काफ़ी सारी पार्टीज हैं और सब कैंडिडेट खड़ा करती हैं। तो ये ज़रूरी नहीं है कि जीतने वाला कैंडिडेट 50% से ज़्यादा वोट लेके आए। रूल ये है कि उसे उस कॉन्स्टिट्यूएंसी में बाकी कैंडिडेट से ज़्यादा वोट्स मिलने चाहिए। जैसे हो सकता है कि इस विनिंग कैंडिडेट को सिर्फ 30% वोट मिले हो, 30%, पर बाकियों को उससे कम मिले हैं, तो भी कैंडिडेट ए ही जीता माना जाएगा क्योंकि उसे बाकियों से ज़्यादा वोट्स मिले हैं। इस मेथड को पॉपुलैरिटी सिस्टम भी कहते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं। फिर आता है proportional representation system, PR system. अब proportional representation सिस्टम में जिस पार्टी को जितने परसेंट वोट मिले हैं उतने ही परसेंट सीट्स भी मिलेंगी। यानी अगर एक पार्टी को 20% वोट मिले हैं तो उसे 20% सीट मिलेंगी। अब इसके अंदर भी दो टाइप्स हैं। पहला, जिसमें पूरा देश ही एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है, खास तौर से वो देश जो साइज में छोटे हैं जैसे इसराइल और नीदरलैंड्स। और दूसरा, जहां देश को काफ़ी सारी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइड कर रखा है जैसे अर्जेंटीना और पोर्तुगल। इंडिया में हमने पीआर सिस्टम बहुत लिमिटेड लेवल पे अपनाया है, वो भी उन इलेक्शंस में जो इनडायरेक्ट हैं। इनडायरेक्ट मतलब यानी जहां हम खुद कैंडिडेट के लिए वोट नहीं कर रहे, बल्कि हमारे कॉन्स्टिट्यूएंसी के रिप्रेजेंटेटिव जो हमारे एरिया से जीते थे election में, वो हमारे बिहाफ पे वोट करते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल राज्यसभा इलेक्शंस में या फिर प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस में। ठीक, अब ये है पीआर सिस्टम का तीसरा variant, single transferable vote system. तो एक बार इसे ब्रीफ में समझते हैं। इस election में लोग डायरेक्टली वोट नहीं करते, बल्कि उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी से जो कैंडिडेट जीता था, जो उनका रिप्रेजेंटेटिव है, वो उनकी तरफ से वोट करेगा। इसमें हर वोटर को एक प्रेफरेंस लिस्ट बनानी पड़ती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारे पास चार कैंडिडेट हैं, ए, बी, सी और डी। और सपोज मैंने अपनी प्रेफरेंस दे दी बी को वन, ए को टू, डी को थ्री और सी को फोर। ऐसे ही सब वोटर्स ने अपनी प्रेफरेंस दी। तो अब पहली काउंटिंग होगी। अब सपोज मेरा फर्स्ट प्रेफरेंस वाला कैंडिडेट यानी बी लास्ट आया, तो वो election से बाहर हो जाएगा और ताकि मेरा वोट बेकार ना जाए, मेरा वोट मेरी सेकंड प्रेफरेंस को चला जाएगा और फिर दोबारा काउंटिंग होगी। और ये प्रोसेस तब तक चलेगी जब तक हमारे पास एक विनर ना आ जाए। और विनर को जीतने के लिए मिनिमम नंबर ऑफ वोट्स जीतने पड़ेंगे, जो इस फॉर्मूला से निकालेंगे। Total votes polled upon total number of candidates to be elected plus one, whole में प्लस वन। अब फॉर्मूला को देखकर आप पैनिक मत हो, इसे मैं एक सिंपल एग्जांपल से समझाता हूँ। अब सपोज राज्यसभा में चार मेंबर्स को इलेक्ट करना है और इलेक्ट करने वाले 200 लोग हैं, तो यानी टोटल नंबर ऑफ वोटर्स कितने हो गए 200 अपॉन हमने कैंडिडेट्स कितने इलेक्ट करने हैं चार, और यहाँ पे आ गया प्लस वन और होल का एक प्लस वन, तो ये आ गया 200 बाई फाइव, फोर्टी प्लस वन यानी 41। तो यानी मिनिमम नंबर ऑफ वोट्स कितने चाहिए जीतने के लिए 41। ठीक, आगे बढ़ें।
अब एफपीटीपी और पीआर सिस्टम के बीच का कंपैरिजन देखते हैं। एफपीटीपी में देश को कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइड किया जाता है, बट पीआर सिस्टम में ऑप्शन है हमारे पास पूरे देश को एक कॉन्स्टिट्यूएंसी मानने का। यहाँ पर हर कॉन्स्टिट्यूएंसी से एक ही रिप्रेजेंटेटिव होगा, पर पीआर सिस्टम में एक एरिया से एक से ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे परसेंटेज ऑफ वोट के हिसाब से सीट्स मिलती हैं। एफपीटीपी में लोग कैंडिडेट के लिए वोट करते हैं, पर पीआर में लोग पार्टी के लिए वोट करते हैं। एफपीटीपी में उसके परसेंटेज ऑफ वोट से ज़्यादा सीट्स हो सकती हैं, पर पीआर में परसेंटेज के हिसाब से ही सीट्स मिलती हैं। अब एफपीटीपी में ज़रूरी नहीं कि जीते हुए कैंडिडेट को मेजॉरिटी यानी 50% से ज़्यादा वोट्स मिले, पर पीआर सिस्टम में पार्टी को मेजॉरिटी वोट्स ही मिलते हैं। एफपीटीपी का एग्जाम्पल है यूके और इंडिया, और पीआर का एग्जाम्पल है इसराइल और नेदरलैंड्स। ठीक, अच्छा, आप देखते हैं कि इंडिया ने एफपीटीपी सिस्टम क्यों चुना। वैसे ये बताना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, क्योंकि आपने देखा कि राज्यसभा के election कितने कॉम्प्लेक्स थे। तो ताकि देश में सभी को election सिस्टम समझ आए, हमने ये सिस्टम चुना। इसकी पॉपुलैरिटी का मेन रीज़न ही इसकी सिंप्लिसिटी है। दूसरा, एफपीटीपी सिस्टम लोगों को मौका देता है कि सिर्फ पार्टी ही नहीं बल्कि अपनी पसंद के कैंडिडेट को वोट कर पाएँ, ऐसा कैंडिडेट जो उनके लिए वाकई काम करेगा। और अब क्योंकि यहाँ पे वोट कैंडिडेट के लिए हो रहा है, तो समाज के हर हिस्से से लोगों को पार्टिसिपेट करने का मौका मिलता है, क्योंकि पार्टीज भी ये बात समझती हैं कि लोग उसी कैंडिडेट के लिए वोट करेंगे जो उनके बीच का हो। और क्योंकि इंडिया इतना डाइवर्स देश है, एफपीटीपी में सबको आगे आने का मौका मिलता है। इस वीडियो में इतना ही, बाकी का चैप्टर हम पार्ट टू में कवर करेंगे। अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और इस चैप्टर का पार्ट टू देखने के लिए ऊपर क्लिक करें। Keep studying and thanks for watching.